दोस्तों, जब हम bob world application में रजिस्ट्रेशन करते हैं तो उसी समय हम दो पिन बनाते हैं। पहला लॉगिन पिन होता है जो कि bob world application में लॉगिन करने के काम आता है, और दूसरा होता है transaction pin. ये transaction pin तब काम आता है जब हम bob world application से किसी भी तरह का ट्रांजैक्शन करते हैं या फिर bob world application से ही अपने बैंक अकाउंट में किसी भी तरह का चेंजिंग करते हैं। इन दोनों ही पिन में लॉगिन पिन का प्रयोग ज़्यादा होता है, जबकि transaction pin का प्रयोग कभी-कभी होता है। तो transaction pin का प्रयोग कम होने की वजह से हम अक्सर transaction pin भूल जाते हैं। तो यदि आप भी अपने bob world application का transaction pin भूल गए हैं तो आज की इस video को पूरा और ध्यान से देखिए। ये है bob world application का होम पेज। यहाँ लॉगिन पिन के जस्ट नीचे में एक ऑप्शन दिया है अनलॉक फॉरगॉट लॉगिन पिन। यदि हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से हम अपने भूले हुए लॉगिन पिन को दोबारा से बना सकते हैं। इसके लिए हमें अपने बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर डालना है और नीचे में दिया है इंटर transaction pin. यदि आप transaction pin भी भूल चुके हैं तो उसके लिए यहाँ नीचे में एक ऑप्शन दिया है forgot transaction pin. यदि हम forgot transaction pin पे क्लिक करते हैं तो यहाँ से हम अपने bob world के transaction pin को दोबारा तो नहीं बना सकते हैं, लेकिन transaction pin को दोबारा बनाने का यहाँ पे तरीका दिया हुआ है। भूले हुए transaction pin को दोबारा बनाने के लिए यहाँ पे तीन तरीका दिया है। पहला तरीका है internet banking के ज़रिए, दूसरा तरीका है एटीएम मशीन के ज़रिए और तीसरा तरीका है बेस ब्रांच के ज़रिए। यानी इन तीन तरीकों से आप अपने bob world application के transaction pin को दोबारा से बना सकते हैं। तो आज मैं आप लोगों को internet banking के ज़रिए अपने bob world application के transaction pin को दोबारा से बनाकर दिखाऊंगा। हालांकि यहाँ पे हिंट दिया हुआ है कि internet banking के ज़रिए आप अपने bob world application के transaction pin को दोबारा से कैसे बना सकते हैं। हालांकि मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा कि internet banking के ज़रिए bob world application के भूले हुए transaction pin को दोबारा से कैसे बनाते हैं। लेकिन यहाँ पर एक बात का आपको ध्यान देना है कि ये तरीका तभी काम में आएगा जब आपने पहले से ही अपने bank of Baroda account में internet banking चालू कर लिया होगा। यदि आपने अभी तक अपने bank of Baroda account में internet banking चालू नहीं किया है तो इसके ऊपर मैंने पहले ही video बना दिया है। उस video का लिंक मेरे इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप चाहें तो उस video को देखकर बड़ी ही आसानी से मात्र पाँच से सात मिनट के अंदर अपने bank of Baroda account में internet banking को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम अपने मोबाइल में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे और उसके सर्च बार में टाइप करेंगे W W W dot B O B I banking dot com. इतना लिखकर सर्च कर देंगे।
तो देखिए, यहाँ पर bank of Baroda का internet banking का पेज ओपन हो गया है। यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन दिया है, पहला है रिटेल यूजर और दूसरा है कॉर्पोरेट यूजर। तो यहाँ से हम रिटेल यूजर पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमें अपने internet banking का यूजर आईडी डालना है। यूजर आईडी डालकर लॉगिन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें साइन इन पासवर्ड डालना है तथा इस कैप्चा को यहाँ पर डालना है। साइन इन पासवर्ड तथा कैप्चा डालकर लॉगिन पे क्लिक करना है। मैं यहाँ पर bank of Baroda के internet banking में लॉगिन हो चुका हूँ। यह है अकाउंट होल्डर का नाम। यहाँ पर थ्री लाइन बना है, इस थ्री लाइन पे हमें क्लिक करना है। यहाँ पर कई ऑप्शन खुल गए हैं, जिनमें से यहाँ पर एक ऑप्शन है सर्विसेज, इसमें क्लिक करेंगे तो यहाँ फिर से कई ऑप्शन खुल गए हैं, जिनमें से यहाँ पर एक ऑप्शन है मोबाइल बैंकिंग BOB world, इसमें क्लिक करेंगे। तो देखिए यहाँ पर भी तीन ऑप्शन हैं, पहला है रजिस्ट्रेशन, दूसरा है डी रजिस्ट्रेशन और तीसरे नंबर पर दिया है reset transaction pin activation code. तो हमें यहाँ पर bob world application के transaction pin को दोबारा बनाना है। इसके लिए यहाँ जो लिखा है reset transaction pin, इसी पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से हम कस्टमर आईडी सेलेक्ट करेंगे। कस्टमर आईडी सेलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें अपने internet banking का ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालना है। ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालकर सबमिट पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए लिखा आ जाएगा mobile banking BOB world reset transaction pin activation key was successful. इतना करने के बाद हमारे बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर पे bob world application का नया transaction pin SMS के थ्रू पहुंच गया है। चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि नया transaction pin हमारे मोबाइल पे एसएमएस के थ्रू कैसे आया है। देखिए यहाँ लिखा है your new transaction pin for BOB world app और ये है हमारा नया transaction pin. अब इसके बाद हमें क्या करना है कि bank of Baroda के internet banking से लॉग आउट हो जाना है। अब इसके बाद हमें अपने मोबाइल में bob world application को ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर हमें लॉगिन पिन डालना है। जैसे ही हम लॉगिन पिन डालेंगे तो यहाँ पर नया transaction pin सेट करने का ऑप्शन खुल जाएगा। देखिए यहाँ लिखा है create transaction pin, यहाँ फर्स्ट में लिखा है इंटर transaction pin. तो हमारे मोबाइल पे जो एसएमएस के थ्रू transaction pin आया है उसी transaction pin को हमें यहाँ पे डाल देना है।
उसके बाद यहाँ नीचे लिखा है इंटर न्यू transaction pin, तो यहाँ पर हमें अपनी इच्छा से चार अंकों का कोई transaction pin बना लेना है। जो transaction pin हम यहाँ पे डालेंगे सेम उसी transaction pin को री इंटर टू कन्फर्म इसमें भी डालना है। नया transaction pin सेट करने के बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे लिखा आ गया you have successfully created your new transaction PIN, यानी हमने यहाँ पर अपने bob world application का नया transaction pin सक्सेसफुली सेट कर लिया है। तो इस तरीके से आप लोग भी अपने bob world application के भूले हुए transaction pin को दोबारा से बना सकते हैं। ये तो हुआ internet banking के ज़रिए। यदि आपने अपने अकाउंट में internet banking activate नहीं किया है तो इसके अगली video में मैं आप लोगों को एटीएम मशीन के ज़रिए अपने bob world application का नया transaction pin सेट करके दिखाऊंगा। तो उम्मीद है ये video पसंद आया होगा। अगर ये video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और ज्ञान वाली video में। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।